नमस्कार, आप देख रहे हैं Samvaad365। मैं हूं दिग्विजय सिंह चौहान। Uttarakhand के ankita bhandari murder case से जुड़ा हुआ एक और डेवलपमेंट, एक और नया अपडेट सामने आया है। इस बार अपडेट है सरकार की तरफ से। दरअसल दिवंगत अंकिता भंडारी के परिजनों के लिए Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सहायता राशि की घोषणा की है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि दिवंगत अंकिता भंडारी के परिजनों को आर्थिक सहायता के तौर पर 25 लाख रुपए की रकम दी जाए। इसके अलावा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यह भी कहा है कि ankita bhandari murder case में उन्होंने न्यायालय से अनुरोध किया है कि इस मामले की सुनवाई जल्द से जल्द फास्ट ट्रैक कोर्ट में की जा सके और फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई होने से जल्द से जल्द आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाई जा सके। इसके लिए भी उन्होंने कोर्ट से निवेदन किया है, कोर्ट से अनुरोध किया है। तो ankita bhandari murder case में जब अंकिता भंडारी का अंतिम संस्कार होना था, हालांकि उस दौरान प्रदर्शन कर रहे काफी सारे लोगों का, जी हां, ये डिमांड परिवार की तरफ से नहीं थी बल्कि वहां प्रदर्शन कर रहे काफी सारे लोगों की थी कि जिस तरीके का ये जघन्य हत्याकांड हुआ है और इसमें जिस तरीके से लेट लतीफी जांच में की गई है, उसको देखते हुए अंकिता भंडारी के परिजनों को सरकार की तरफ से 1 करोड़ रुपए सहायता राशि दी जानी चाहिए। वहीं कुछ लोगों का यह भी मानना था कि कम से कम 3, 4 और 5 करोड़ तक की सहायता राशि अंकिता भंडारी के परिजनों को मिलनी चाहिए। इसके अलावा लोगों ने यह भी डिमांड रखी थी कि अंकिता भंडारी के परिवार से उनके भाई को या फिर किसी भी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी भी दी जाए। ये डिमांड रखी गई थी लोगों के द्वारा। हालांकि एक बार फिर से आपको ये बता दें कि परिजनों की तरफ से कंपनसेशन को लेकर या फिर आर्थिक सहायता को लेकर किसी भी प्रकार की कोई भी डिमांड सरकार के सामने नहीं रखी गई थी। लेकिन इस मामले में फिलहाल ये ताजा अपडेट ये है कि मुख्यमंत्री के द्वारा अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि अंकिता के परिजनों को 25 लाख रुपए आर्थिक सहायता के तौर पर दिए जाएं, इसके लिए निर्देश दिए गए हैं। साथ ही फास्ट ट्रैक कोर्ट में इसकी सुनवाई जल्द से जल्द हो, इसकी बात भी कही गई है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यह भी कहा है कि जिस तरीके का अपराध हुआ है उसको बर्दाश्त करना किसी भी कीमत पर उसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है और ऐसे जघन्य अपराध में कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की कोशिश सरकार की रहेगी। वहीं एसआईटी की अगर हम बात करें तो एसआईटी ने भी अपनी तरफ से छानबीन इस मामले में शुरू कर दी है। साक्ष्यों को जुटाने की कोशिश की जा रही है। एक मोटरसाइकिल, एक स्कूटी जिसमें चारों लोग गए थे उसको भी बरामद किया है। एक सीसीटीवी फुटेज भी बरामद हुआ है जिसमें इनको जाते हुए और वापस 3 लोगों को आते हुए भी देखा गया है। अब इस मामले में कब तक फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई होती है और कब आगे और डेवलपमेंट होती है, जांच किस तरह से आगे चलती है, ये सब देखने का विषय रहेगा। लेकिन फिलहाल Uttarakhand सरकार की तरफ से, मुख्यमंत्री की तरफ से निर्देश दिए गए हैं कि परिवार को 25 लाख रुपए आर्थिक सहायता दी जाए। इस मामले पर आपका कहना क्या है, आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। साथ ही बाकी खबरों के लिए, बाकी अपडेट्स के लिए Samvaad365 को सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार।